अक्सर औक़ात जब आप प्लॉट्स बना रहे होते हैं ना, आपके स्क्रीन पे अभी मैं एक प्लॉट दिखाऊंगा जिसके ऊपर आप देख रहे हैं कि कलर्स कुछ ना मतलब कोई अच्छे किस्म के नहीं है। Sometimes you need to produce some plots जो पब्लिकेशन रेडी हों, लेकिन ये वाला जो प्लॉट है this is not a publication ready plot, you can not publish it. Reason behind that, इसके पीछे ग्रिड्स आ रहे हैं और ये बहुत ही बेसिक प्लॉट है जो हर बच्चा आर के अंदर बना सकता है जिसने स्टार्ट किया है। And as a scientist you need to show something regarding your data visualization skills. ख़ासतौर पे ये लीजेंड हैं, कभी किसी का स्पेलिंग छोटा आ रहा है, किसी का बड़ा आ रहा है, कभी सी छोटा है, कभी आप देख रहे हैं कि ग्रिड लाइंस आ रही हैं, कलर्स बहुत सेंसिटिव से नहीं हैं, बड़े easy easy to catch colours हैं और आप इसमें देख सकते हैं कि ग्रीन और रेड आ रहा है and then you can not actually see कि यहाँ पे चल क्या रहा है। उसके लिए एक लाइब्रेरी है जो publication plot publication ready plots बनाने में आपको हेल्प आउट करती है बेस्ड ऑन द डेटा जो इन्होंने कलेक्ट किया। इसका नाम है ggpubr, यानी कि G G grammar of graphics publication ready, ठीक है। ये ggplot2 पे ही बेस्ड है, लेकिन इसका कोड जो है वो इस तरीके से रिफाइन किया गया है कि आपके प्लॉट्स बहुत कमाल बनते हैं। इसका यूज़ मैं आपको दिखाता हूँ एंड बिलीव मी, आप इस प्लॉट में और उस प्लॉट में भी फ़र्क देखिएगा। मैं यहाँ पे नया स्क्रिप्ट बनाता हूँ जिसका नाम है zero six and control S करता हूँ, zero six G G pub R यहाँ पे मैं लिखता हूँ। अब आप देखिएगा, बल्कि इसको मैं जी जी पब्लिकेशन रेडी, बल्कि पब्लिकेशन रेडी बोल देते हैं, publication ready plots, ठीक है, publication ready plots six number script है। अब इसके अंदर सबसे पहला हमने काम करना है, इंस्टॉल करना है पैकेजेस के अंदर ggpubr को। तो मैं यहाँ पे ggpubr को इंस्टॉल करता हूँ एंड यूजुअली अगर आपके पास ये पहले से इंस्टॉल है then it will show you something like this. मैं कहता हूँ चल ठीक है यार, हो जा रही है स्टार्ट, नो इशू। सो अगर आपके पास ये पैकेज नहीं है you need to install that. अगर आपके पास पैकेज है then it will show you कि ये इंस्टॉल है ऑलरेडी और आपको दोबारा से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, राइट जी। तो ये हमारे पास ggpubr आ गया। मैं इसको लाइब्रेरी कर लेता हूँ। लाइब्रेरी के साथ मैं यहाँ पे लिखता हूँ ggpubr, ये लाइब्रेरी हो गया। साथ ही मैं टाइडीवर्स भी लाइब्रेरी कर लेता हूँ, library tidyverse, you know why I am doing it, so इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अब आप देखिएगा ये जो कोड है, ख़ासतौर पे डेटा जो हमने बनाया था वो वाला, सो मैं यहाँ से क्रिएट डेटा सेट वाला कोड उठाता हूँ सिर्फ आपको डिफरेंस चेक करवाने के लिए। मैं यहाँ पे इस कोड को रखता हूँ and then I will go back here और ये जो मेरा पहला बार चार्ट है मैं इसको उठाता हूँ और यहाँ पे ले आता हूँ, ठीक है। तो मैं इस कोड को रन करता हूँ। You know कि इन सभी कोड्स को रन करने के बाद आपके पास ये वाला बार प्लॉट बना था, ठीक है। अब इसी को हम बना के देखेंगे ggpubr पे, सेम चीज़ ggpubr use करके। उसके लिए ऑफ कोर्स आप इस वेबसाइट पे जा सकते हैं और यहाँ पे आप बार प्लॉट्स के ऊपर जा सकते हैं which is bit down there. ये बाकी भी प्लॉट्स हम बना के देखेंगे but this is one of them. आपने लिखना है G G bar plot something like this. मैं इस पर क्लिक करता हूँ and then you will have the the whole library के ये कैसे बनता है, ठीक है। मैं यहाँ पे सिंपली लिखूँगा।
ये वाला कोड है, मैं इसको उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे ले आता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ pub r plot, just to make it a bit separate than the, the one before, paste करता हूँ। यहाँ पे हमने डी एफ अपना डेटा देना है। स्टार्ट हमने किया जी जी बार प्लॉट से। We are not using ggplot2 at this moment, we are using G G bar की कमांड जी जी प्लॉट या जी जी बार प्लॉट, ठीक है। एंड देन डेटा दे दिया। एक्स में जो हमने यहाँ पे दिया हुआ है स्पीशी, मैं इसको उठाता हूँ यहाँ पे ले आता हूँ, ठीक है। ये कोटेशन मार्क्स के अंदर आप लिख रहे हैं y is equal to values, मैं यहाँ पे ले आता हूँ। कंडीशन हमारे पास जो है वो है फिल, मैं यहाँ पे उसको लिख देता हूँ। कलर हमने वाइट ही रखना है, पैलेट जेसीओ रखी हुई है, जेसीओ ये जर्नल कलर पैलेट है बेसिकली, ठीक है। और ये बेसिकली जी जी पार के साथ आ जाती है automatically. And then we have sorted value, descending order में सॉर्ट कर रहे हैं, सॉर्टेड बाय ग्रुप्स को हमने डिफॉल्ट, आ, फॉल्स रख दिया, एंड एंगल हमने एक्स का 90 कर दिया। लेट्स सी, हमारे पास एरर आई है, लेट्स सी कि ये एरर क्या कहती है। Error in per p map index 1 with the name value caused by the error dplyr pull can't extract column that doesn't exist. Okay, something is wrong. So हम यहाँ पे देखते हैं कि जी df के अंदर क्या मसला है। Oh, I see something is wrong with our thing. हमने इसको बोला है डेटा और काम हम कर रहे हैं df पे, समझ रहे हैं बात को। This was data not df. So मैं यहाँ पे डेटा लिखता हूँ and we run this. Again there is something wrong. So हमने रखा है जनाब डेटा, लेट्स सी डेटा ही है, डेटा के अंदर value V A L U E value condition species है, लेट्स सी वाई वैल्यू है। अगर मैं इसको डी एफ डॉलर साइन करके लिखूँ, नो डेटा डॉलर साइन करके लिखते हैं, यहाँ पे हमने रखनी है स्पीशीज़, यहाँ पे वैल्यू के अंदर ले आता हूँ डेटा डॉलर साइन कंडीशन नहीं वैल्यू, एंड यहाँ पे हम लिखते हैं let's see data dollar sign condition. अब इसको रन करके देखते हैं। Something is wrong with that, let's see कि क्या रॉन्ग है। यहाँ पे जो हमारे पास डेटा है दैट इज़ एम्प्टी कार्स का डेटा, तो मैं इसको कॉपी करके फ़िलहाल ले आता हूँ and then we will see कि ये क्या इशू है। हाँ, I see, now I know. Okay, so issue यहाँ पे ये आ रहा है कि हमारे पास जो यहाँ पे फैक्टर होना चाहिए किसी भी एक चीज़ का, हमने किसी चीज़ को फैक्टर में कन्वर्ट नहीं किया। So that's the issue number one. तो मैं यहाँ से सॉर्टिंग वाले कॉलम को वैसे ही कमेंट आउट करने की कोशिश करता हूँ एंड देन यहाँ पे बल्कि कंट्रोल जी करते हैं बाकी चीज़ों को, एंड here, और ये सॉर्टिंग जो डिसेंडिंग मैंने किया था इसको कमेंट आउट करके मैं अब रन करके देखता हूँ, एंड here we go. समझ आई बात की क्या था? सॉर्टिंग हमेशा ऑर्डिनल वेरिएबल की होती है विच इज़ अ फैक्टर। या तो आप बोलें कि जो फैक्टर है वो हमारे पास स्पीशीज़ फैक्टर के तौर पे आ रही है, ठीक है, then it will work, otherwise it won't work. तो सॉर्टिंग आप अगर निकाल देंगे इसमें से देन यू कैन सी कि आपका प्लॉट बन चुका है, and here is your plot. Simple. ये जर्नल क्रिएटेड पैलेट है, ये ऑटोमेटिकली कलर्स अपने सेट कर देती है, and then you can see these kind of plots like this, ठीक है। और ये हमारे पास बेसिकली जो नॉन ग्रुप्ड स्टैक्ड बार चार्ट है, आप इसको जो है वो ग्रुप्स को अगर ट्रू कर देते हैं, लेट्स सी, यहाँ पे अगर मैं इसको फॉल्स को ट्रू करता हूँ, इसको रन करता हूँ, no we don't have groups coming up here, and ah, I see, because we didn't put that as a factor again, false, इसको ऐसे रखते हैं। एनी हाउ अगर आप गौर करें यहाँ पे अब कि ये हमारा जो है प्लॉट वो इस तरीके से बन गया। अगर मैं जे सी ओ को चेंज करना चाहूँ किसी और चीज़ में, then the palette will be changed. अगर मैं वाइट को चेंज करना चाहूँगा किसी और चीज़ में तो बॉर्डर कलर भी चेंज हो जाएगा, and then you can do some other things as well. तो बेसिकली आप इस तरीके से बार प्लॉट बना सकते हैं। यहाँ पे अगर आप चेक करें तो यहाँ पे वही सारा डेटा है, लेकिन यहाँ पे अगर हम ट्रू करेंगे then we will have this kind of groups coming up, ठीक है, क्योंकि हमारे पास ग्रुप्स है ही नहीं है डेटा के अंदर, तो इस वजह से ये ग्रुप नहीं बन रहा, ठीक है, समझ आई। And then we have deviation graph that is something like this, you can also create that one. Same वही काम है सारे, सिर्फ और सिर्फ आपने यहाँ पे, अ, जो है ये यहाँ पे ये चेंजेस करनी है डिफरेंट किस्म की, और बार प्लॉट वही रहेगा। So if you explore this ggpubr you will find a lot of things, right. लेकिन जो कलर पैलेट की बात है, जे सी ओ जो यहाँ पे बताई गई है, मैं इसको देखता हूँ, dollar sign G G bar plot enter, यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास इसके अलावा जे सी ओ के अलावा कौन-कौन सी और हैं। पैलेट के अंदर जाके लेट्स सी, ये पैलेट है। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है कि हमारे पास ये सारी पैलेट्स आप यूज़ कर सकते हैं। लुक, ठीक है, मैं यहाँ पे एन पी जी लिख देता हूँ, एन पी जी, जे सी ओ की बजाय एन पी जी, कंट्रोल एंटर, ये प्लॉट बन गया, ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी कलर पैलेट। और अगर मैं एन पी जी के बजाय लैंडसेट रख देता हूँ नाम इसका, कॉपी पेस्ट एंटर, ये बन जाएगा, ठीक है। So you can play with the colours. और इसके अलावा पैलेट के अलावा आप जो है यहाँ पे बाकी जो है पैलेट्स वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आर डी बी यू है, लेट्स सी अगर ये वाली काम करती है यहाँ पे, because these are from color brewer palettes. Yes, it's working fine, but of course you need to check कि आपने कलर्स कैसे चेंज करने हैं। देन टाइटल लिखेंगे, एक्स लैब वाई लैब आ जाएगा। फेस्टेड बाय भी आप कर सकते हैं, which is easier to do here. I will show you later on कि फेस्टेड क्या होता है, but for now and yes, G G theme भी आप ऐड कर सकते हैं। So yeah there are many things that you can play with this plot, और आपके पास जो प्लॉट है that would be a bit different और I would say a bit nicer than before. ये प्लॉट आप चेक करें, ठीक है। अब जो दूसरा प्लॉट हमने बनाया था मैं आपको वो दिखाता हूँ, विच इज़ दिस वन। इस प्लॉट को चेक कर लें और जो हमने बनाया उस प्लॉट को चेक कर लें। सो कलर्स में अच्छा खासा फ़र्क है। आई वुड रिकमेंड कि आप यूज़ करें जी जी पब आर को। ऑफ कोर्स आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी टू अंडरस्टैंड कि ये पब आर कैसे चलती है, और हर प्लॉट आप चेक कर लें यहाँ पे। This is kind of publication ready, even though statistical analysis भी ये करके देता है, which we will see in upcoming days. And you can see asterisk लगा के क्रुक्शल वॉलिस टेस्ट जो है वो इसके ऊपर आ जाएगा। सिंपली आपने सिर्फ प्लॉट बनाना है और उसके अंदर स्टैट कंपैरिजन मीन्स करके आप यहाँ पे कंपैरिजन लिख सकते हैं, which is kind of advance level in R, but you can use it. So let's see कि आप लोगों को ये लाइब्रेरी या ये पैकेज किस तरीके से फ़ायदा दे सकता है। मैं इसको बहुत दफ़ा यूज़ कर चुका हूँ अपने पब्लिकेशंस के लिए टू गेट एन इंस्पिरेशन के कलर्स कैसे मैंने लेके आने हैं अपने प्लॉट्स के। ठीक हो गया जी।